दरिये नहीं, मैं इंफेक्टेड नहीं हूँ, नमस्कार, मैं हूँ रमे सवस्ती, हमारे खास काग्रम समय संबाद में आपका स्वागत है। पायरस से निपटने के लिए क्या का कदम उठाए है। लेकिन मैं इस भेंकर बीमारी पर अपनी चर्चा आगे बढ़ाऊं। इससे पहले जान लेते हैं इनके राजनितिक केरियर के में। इनके पिता राजा रुद्ध प्रताफ सिंग सेना में मेजर थे। जब रेटायर होने के बाद दिल्ली में रहते हैं। जब प्रताफ सिंग की पढ़ाई राजिस्थान और मुंबई में हुई है। पढ़ाई के बाद वो घुजरात में कारोबार करने लगे थे। लेकिन बांसी की जनता के काफी दबाव के बाद उन्होंने पहली बार 1989 में। बांसी बिधान सबा से निर्दलिय चुनाव लड़ा और बीजेपी के कद्दावर नेता हरीश चंद्र श्रीवास्तप को भारी मतों से चुनाव हराया। फिर दूसरी बार 1991 में भी उन्होंने निर्दलिय चुनाव लड़ा लेकिन मात्र 389 बोटों से ही उनकी जीत हुई थी। फिर 1993, 1996 और 2002 में भी बीजेपी के बिधायक बने और फिर 2007 में मात्र 2400 बोटों से चुनाव हर गए। जिसके बाद 2012 और 2017 में भी बीजेपी के बिधायक बने और बर्दमान योगी सरकार के क्याबिनेट मंत्री बनाए गए। जैपताप सिंग बेहस सरल सहत सुभाव के धनी हैं साथी छेतर में इमानदार नेता की छवी के माने जाते हैं। उनकी इसी छवी की वज़े से वये दो बार निर्दलिये और पाच बार बीजेपी के बिधायक चुने गए। और 1989 से अब तक राजनीती के छेतर में जमे हुए हैं। जैपताप सिंग को राजनीती घल्गों में साधगी के लिए जाना जाता है। सौमेता, सालिंता भी इनकी एक पहचान है। हाला कि यह राजसी परिवार्स हैं, फिर भी बेहत, शांत और सरद सुभाव के व्यक्ति। जैपताप जी बहुत-बहुत स्वागत हमारे खास कारकरम है। बैसे तो हमारा कारकरम में एक राजनीतिक कारकरम होता है। आपका पहले में मैंने इंट्रिवू लिया था, तमाम राजनीतिक सवाल किये थे। लेकिन आज मैं आपसे बात कर रहा हूँ करोना के उपर, क्यों करोना को राज़्टी महामारी घुसित किया जा चुका है। और आप प्रदेज में स्वास्त मंत्री हैं, एक बड़ी जुम्मेदारी आपकी है, अफ़वाओं को कम करने के लिए और साथ में करोना से निबढ़ने के लिए भी। तो अभी तक सरकार ने क्या कहा इंतिया है। विश्व स्वास संगठन तो अभी जल्दी ही इसको एक महामारी का रूप दे दिया पूरे विश्व में और इसके पूर्व ही जब हमको इसका सूचना मिलना शुरू हुआ, जब चीन से ये अंतराश्तिय मीडिया के द्वारा सब जगे प्रचारित होने लगा, जैनुरी 27 हमने तभी अपने नेपाल सीमा पर 19 एंट्री पॉइंट्स पर हमने अपने टीम कठेट करके स्क्रीनिंग का प्रक्रिया हमने शुरू कर दिया था उसी समय से, और उसके बाद धीरे धीरे करके जैसे इसकी सुचना और प्राप्ट होने लगी तो हम लोग ने एपोर्ट पर जिसमें लखनाओ और वारानसी एपोर्ट पर थर्मल स्कैनर, डॉक्टर्स की टीम पहले स्क्रीनिंग के लगाई उसके बाद पर थर्मल स्कैनर भी लगाना शुरू कर दिया क्या सेना की डक्टरों को और रेलवे की डक्टरों को भी महामारी से ने बुटने के लिए लगाया गया जी जी उनको भी हम लोग ने उनसे बाता किये उनके फैसिलिटी का भी थोड़ा अंच समने रुकवा लिया है और आव शिक्टा पढ़ेगा तो वो भी हमारे साथ दे यह तो हम लोग ने इधर पिछले कई महिनों में हम लोग ने जब जाच करना शुरू किया और जो पद हमारे अलड़ी स्विजत है उन पद पर जब डॉक्टर गाइब मिलें तो इसकी पूरी एक सिंख्ला निकली और लगबग यह छे साथ सो डॉक्टर या लगबग आट सो कि क्योंकि यह छोइन कर चुके हैं हमारे पतपर पर आने पार सरकारी सीवा को हटाने के लिए एक बहुए लंबा प्रक्रिया होता है उस प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हुए अब बो जाकर हमारा समाप्त होने जा रहा है क्योंकि यह डॉक्त्र मुझे लगता है कि एक महिने के अंदर ही हो जाएंगे लगबग 600 से लेके 800 का कुछ सी फिकर है ये हो जाना चाहिए और हमारे अभी लोग सेवा आयोग से करीब 2000 डॉक्टर्स हम लोग ने अभी सेलेक्शन किया है उनका वेक्तिकर काउंसिलिंग करके हमने आपकी उनको प्रो से आगे की थोड़ी सी रियायट भी हमने कर दिया कि अगर आगे उनको पढ़ाई करना है पीजी के कुछ कुछ सिवधाव के साथ हमने उनको हमारे सेवा में आने के लिए तो उसमें लगबग 1800 डॉक्टर ने अपनी सहमेटी भी दे दिये वो दो सार के लिए हमारे विभिन प्रात्मिक्सवास के इंदर उपर जाएंगे अभी भी अगर देखा जाए तो जो आपकी CHC होती है पीएच सी होती है जो उस पर जो भी डॉक्टर है वहां पे वो कापी सम्मिदात हैं और कापी सालों से हैं उसके बाद भी उनके अलिया भी कोई ऐसी विवस्ता ने की उनका जो आप कहिए कि उनका वेतन उनका जो NPA नॉन प्रैक्टिसिंग अलाउंस है वो सब मिला के आज बहुत अच्छा एक पैकेज उनको मिलता है तो उस हिसाब से जैसे जैसे वो आगे सीनियोर्टी में बढ़ते है वैसे वो पैकेज बाद सा डाउन होता है क्योंकि इन सकते हैं तो इस तरह करके ये शोटेज के वज़े से बहुत जगे आज भी नीची के विपरीत बहुत सारे डॉक्टर 15 साल 20 साल किसी एक जगे पढ़े रहते हैं या 10 साल से उपर पढ़े रहते हैं उनका नर्सिंग होम भी बन जाता है उनके और भी अक्टिविटी हो जाते फ़के हैं तो मानुए ज़िश्टी कौन को रहते हैं क्योंकि हमारा पूरा जो ये सवास विभाग का जो स्ट अस्ट्रकशर है ये बहुत बरा स्ट्रकशर है 23 क्रोड कि आबादी को हमको उसका पूरा एक मुफ्ट मेडिकल तेना पढ़ता है सीवाय तेना पढ़ता है और उसके लिए हमको डॉक्टर को अच्छी तरह से उनको भी सुविधा पत्याप्त हो, उनको भी पूरा हम help कर पाएं, उस हिसाब से हम अपना management इधर पिछले 6 मैने में हमने काफी परिवर्टन भी किया है, हमें उमीद है कि अब धीर जीरे जैसे हम policies में थोड़ा बदलाव करेंगे, तो थोड़ा उनके साथ संबाद करते करते उनको भी हम प्रोट्राइट करेंगे, कि आप जहां भी आप जाएंगे, थोड़ा काम आपका ठीक रहेगा, आपके टाइमिंग के साब से ठीक रहेगा, इसमें हम लोग काफ़ कोशिस कर रहे हैं, आप से हमारी बातची तो क्या आरिवेदिक दवाई इसमें ज़्यादा प्रभावी हैं? अपने वैद से, अपने डॉक्टर से, उन लोग से संपर करके, जरूर वो लोगो दवाई खाते भी होंगे, उसमें कोई नुकसान तो नहीं है. स्वामी रामदेव की जो गिलो की डिब्बी आती है, फूपूरे देश के सभी इस टोरों में खतम होके एक दिन के अंदर, इसका मलब भरोसा आईरुवेद पर जादा है? हाँ, उनका बहुत सारे लोग का आईरुवेद दिवा है, फिर एक वो सिच्वेशन भी बन जाता है, जहां लोगों को लगता है कि अगर इसका कोई वैक्सीन ही नहीं है, तो चलिए यही हम ले ले लें, और हो सकता है उससे उनका उप्चार भी हो जाए, एक बचाओ हो जा क्या आपने राजनीत में या उजक्तिकत जीवन में इस तरीके की बीमारी कभी देखी? नहीं हम लोग तो नहीं जानते थे, इसके बारे में ये तो पहले बार हमारे पहले की बार बताते हैं, लोग की फ्लू से भी लोग एक बार मते थे, आप तो फ्लू का वैक्सीन हो गया है, तरह तरह के बीमारिया इस बीच में तो हमने खुरी देखा जो कई वर्षों से चल मेरा है था आईसी कोई बिमारी जिसका अंतराश्टी इस तर पे इतना हुआ रहा हूँ? नहीं, इस तरह का हम को तो नहीं जानकारी कोई इसके बार में. तो क्या आईसी कोई उजना है आपके प्रदेश सरकार की या अन किसी बवस्ता से कि इसका कोई बैक्सीन बनाया जाए या बैक्सीन के उपर कोई बनाने की कोई तयारी चल लए हो? हमारे विग्यानिक हमको लगता है जरूर इस पर वर्क कर रहे होंगे. चाहे वो किसी रिसर्च फैसलिटी में जहां भी हमारा हुगा, हमारे जरूर हमारे भारत के विग्यानिक इस पर रिसर्च करी रहे होंगे. और साथ साथ में अंतराश्ची अस्तर पर हर देश के विग्यानिक इसमें इंटरेस्टेड है कि कोई ये इतना जल्दी फैल रहा है तो प्रयास है कि कोई न कोई इसमें वैक्सीन निकले. लोग बताते हैं कि इस्रेयल में लोग उस अस्तर पर पहुंच गये हैं जहां क्लिनिकल ट्राइल करने की संभावना है. तो यदि वो कोई भी देश अगर क्लिनिकल ट्राइल में आ जाता है फिर भी उसको हुमन ट्राइल पर करने में थ्रौशा समय लगता है. तो आड्रस मेना साल भर के अंदर हो सकता है कोई वैक्सीन निकल आए. जो कि छबी है राज नीद में इमानदारी की ये चबी माने जाती है. आपने उस बश्टाचार को खतम करने के लिए भी क्या उपाय किया और कितनी सफलता मिली आप? अब हम कह सकते हैं कि हम प्रयास तो कर रहे हैं, सफलता तो काम करते करते मिलेगा. हम इस बात को मानते हैं कि हमारे विभाग में बहुत सारा ब्रश्टाचार है. हमारा जो केडर हमारा डॉक्टर ही है. अगर हमारा डॉक्टर जो मुख चकित्सादी कारी बनके हमारे जनपत के सभी CHCs और PHCs को समालेगा और जिलास पदार को समालेगा तो अपने हम वो जो हमारा उनका मुख उद्देश है कि अच्छी सेवाएं चिकित्साएं सेवा देने के लिए वो प्रतिवत होगा इस दिशा में हम लोग प्रयास कर रहे हैं कई परकार के मॉनिटरिंग करके और उनसे बात करके और उनके जो कामों को भी थोड़ा आसान करने के लिए अलग-अलग टाइप का हम लोग एक केडर डेवलोप करने के विचार कर रहे हैं ताकि उनका सहयोग भी हो और उस हिसाथ देशा हम लोग प्रयास करने के कुछ कम करने के लिए तो हमारा उमीद है कि समय के साथ जरूर थोड़ा बोट हम उसमें नियंतन ला पाएंगे हम समाप तो नहीं कर पाएंगे बच जरूर उसको हम नियंतन पर लाने का प्रयास करेंगे सरकार में आप बरिष्ट मंद्री हैं अगर हम तीन साल के उबलब्धियों की बात करें तो आप कौन कौन सी परमकूप उबलब्धियों की गिनाना चाहेंगे हमारे भी भाग कर नहीं हम तोटल्टी की बात कर रहा है सरकार की बात कर रहा है अब तोटल्टी में हमारी सरकार जब आई थी तो बहुत सारे छेत्रों में हमनोंने काम करना शुरूर किया सबसे पहले मुझे लगता है कि किसानों का कर्ज माफ करने के साथ साथ में किसानों के लिए एक बहुत efficient system हमने develop किया जहां इनकी जो उपज होती है गेहों और धान जो mainly होता है और कुछ और भी उपज होते हैं उनका kraken को हमने DBT के माधियम से automatic माने एक तो panjian करके online panjian करना हर चीज को जब हम online करते हैं तो हम बिचोलियों को बीच में staff कर देते हैं चाहे हमारे जो pension वाली योजना होती है चाहे किसानों को हम किसी प्रकार का subsidy देते हैं या किसानों को किसी तरह का हम क्या बोलते हैं payment करते हैं ये DBT और online system से हमने इसको काफी चीज इंप्रोव किया और ये हम हर विभाग में भी हम लोग करने जा रहे हैं और कर भी रहे हैं तो एक तो automation से हमारे ब्रस्टाचार में थोड़ा कमी आता है उसके बाद जो अन्य चीजे हैं जैसे जहां ब्रस्टाचार का जर था तोड़ा सा खनन में हम लोग ने इटेंडरिंग करके हमने उसका revenue बनाया है जो मेरा पूर विभाग था आपकारी वो भी उसमें बहुत सारे कमिया थी तो उसमें भी हमने technology जोडते हुए आज उसका 17 से 14 आजार करोड जो हमारी आमदनी थी revenue होती थी उसको हमने 31 आजार करोड तक अभी पहुचा दिया है तो यह हमारे important aspect भी थे और उसके साथ जो वातावरन एक develop करने के लिए उसके लिए एक उद्योग के लिए बातावरन करने के लिए वो जो सबसे महत्पूर है जी ताकि हमारे लोग रोजगार पाए हमारे नौकरी पाए हमारे यूद को नौकरी मिले उसके लिए हमने infrastructure में roads की बहुत बड़ी networking करी पुराने roads को हमने ठीक किया बिजली की विवस्ता हमने बहुत बड़ी किया आज बिजली हमारे गाउं में 16 से 18 घंटा आई जा है निगर निगम में 24 घंटा आ रहे है और जगे 22 घंटे जा रहे है इस तरह का पूरा networking हमने ठीक है और उसके बाद हमने कानून वेस्ता पर भी नेंतन किया जहां तक हो सकता हमने संगठित अपराज और अब जो बड़ावा आ रहा है साइबर अपराज के लिए हर मंडल अस्तर पर हमने साइबर थाना भी खोल दिये ताकि साइबर अपराज जो अब बढ़ते वए अपराज में दिख रहा है और संगठित अपराज को हमने निंतन करके उनके जितने भी ग्याइंग्स हैं उनको तो हम लोगने या तो बं कर दिया या किसी ना किसी रूप में वो खतम हो चुके हैं तो वहां तक करने में हम इसमें सफल रहे कि उद्योग का बातरवन बने जिसमें प्रदान मंत्री ने दो बार हमारे उत्तरप्रदेश में आके इन्वेस्टर समिट भी दो बार किया, ग्राउंड बेकिंग समिट भी किया, डिफेंस एक्स्पो है कितना बड़ा यूजना अभी जल्दी हम लोगने किया जो प्रयाग राज से लेकर चित्रकूर तक अलग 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 सान पर डिफेंस कोरिडोर बन रहा है MOU sign हो रही है, तो यह जो activities हम लोगने शुरू किया, इस से माने धीरे-धीरे करके उत्तरप्रदेश में एक safe investment करने का एक वाताबन बन चुका है, लोग उत्तरप्रदेश के तरफ देख भी रहे हैं, और इन सभी चीज में जब हम improve करते हैं, तो निश्चित है कि इसका per capita income पूरे public की उपर भी बढ़ेगा, बनता है, उनका per capita income बढ़ेगा, और O.D.O.P. एक बहुत अच्छा हम लोगने योजना मुक्वन्ती जी के माद्यम से शुरू किया था, जो हर एक जनपद में एक particular product को हम develop करके, उसका जो लोग पियता है, उसको सीधा market से जोड़ना, MSME के विभाग से जोड़ना, उसको प्रोच्सान देना, उनको स्टार्ट अप के लिए पैसा देना, इस तरह का योजना करके, छोटी-छोटी योजना को हम लोग बढ़ावा देते जा रहे हैं, और ऐसे बहुत सारे चीज़े और भी है, जो उत्तरपेज में तीन साल में हम बहुत धन्यवाद, ये थे उत्तरप्रदेश सरकार के स्वास्त मंतरी जैप्रताप सिंग जी, स्वास्त मंतरी जी ने कहा कि उत्तरप्रदेश में, योगी जी के नेतवत्त में, उत्तरप्रदेश उत्तम प्रदेश बनने जा रहा है, आज इस काकरम में एतना ही, आगे की अब लोगे लिए देखते रहिए स्वामय यूपी उत्राखन सहरापड़ा